सब्सक्राइब करे हमारी चेनल ज्यान सरिता को और बेल आइकॉन दबाए हमारे वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए आपने अभी तक मंदिर में देवी देवताओं की सीधी मूर्ति की पूजा होते हुए देखी है लेकिन एक ऐसा मंदिर में है जहां भगवान के सीधी मूर्ति की पूजा ना होकर उलती मूर्ति की पूजा होती है यानि जिन का सिर नीचे जमिन की तरफ और पैर उपर आसमान की तरफ है उलक्टे हनुमान जी का प्राचीन मंदिर विश्व की एक मात्र ऐसी प्रतिमा है ये हनुखा मंदिर मद्य प्रदेश के इंदोर सी लेके सावेर में है यहाँ पर बजरंग बली की उलक्टी मुर्ति की पूजा करने के पीछे एक खास रहसे छिपा है जिसका संबंद रामायन काल से माना जाता है माना जाता है ये मंदिर रामायन काल के समय का है इस मंदिर में भगवान हनुमान की उलक्टे मुख वाली मूर्ति विराजमान है उलक्टे बचरंग बली की मूर्ती के पीछे माना जाता है कि रामायन काल मेरावन से युग्धु के दोरान अहिरावन ने धोखे से श्री राम वलक्षमन को मूर्चित कर अपने साथ पाताल ले गया तो भगवान हनुमान उन्हें खोच दे हुए पाताल लोक चल गए पाताल लोक में भगवान हनुमान ने अहिरावन से युग्धु करके उसका वद किया था इस संबंध में माना जाता है कि जहां पर मंदिर बना हुआ है उसी जगे से भगवान हनुमान पाताल लोक गए थे और उस समय उनके पाउं आकाश की ओर से और सिर्धर्ती की ओर था ज जिस कारण इने पाताल विज्य हनुमान कहा जाता है। मंदिर में भगवान हनुमान के साथ भगवान श्री राम, लक्षमन जी और देवी सीता की भी मूर्तियां स्थापित हैं। साथ ही इस मंदिर के परिसर में हर सिंगार के दो पुराने पेड़ भी स्थित हैं, जिनकी उमरे एक सो सालों से भी अधिक मानी जाती है। स्क्राइब परी